अगली खबर में बात करते हैं स्वास्त संविदा कर्मियों को लेकर प्रदेश संगठन के निर्देश पर जिला स्वास्त संविदा कर्मियों का अनिश्चित काली धर्ना प्रदर्शन सुरू हो गया है यह कारिक्रम कलेक्ट्रेट के सामने किया जा रहा है केजारे धर्णा प्रदर्शन के संबंध में कारेकारी अध्यक्ष सुधाकर तिवारी ने बताया कि प्रदेश संग के आवाहन पर 32,000 स्वास्त संविदा कर्मचारियों ने अपनी मागों को लेकर धर्णा प्रदर्शन सुरू किया है यह विरोध बामन जिलो में चरड़ा है अध्यक्षनी बताया कि सभी संविदा स्वास्त कर्मचारी विगत 20 वर्सों से कारेरत हैं हमेशा उनकी मागों को दर किनार कर दिया जाता है जबकि उनकी दो ही मुख्य मागे हैं जिसमें नियमिती करण और निसकासित कर्मचारियों क की बहाली है लेकिन उनकी मागें नहीं मानी जारी है आए सुनाते हैं पदधिकारियों ने और क्या जानकारी दी है यहां पर हम सभी समीता स्वास कर्मचारी एक से बीस वर्सों से लगातार कारेरत हैं और समय समय पर हम लोगों ने सासन पर सासन इस तरफ पर मागे उठाई है लेकिन हमेशा हम लोगों को लॉली पाप जुझना के लाबा कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ है कौंत मागे हैं हमारी दो सुत्रीं मागे निवाया यह कि हमारे जितने विसकाशस आती हैं उनकी भाली हो प्रशासन अपनै प्रशासन हम लोग इतनी अच्छी सेभाइद है ठीक है और हम लोग ने अपने कई सम्दा साथियों कोया भी है और प्रसासन हम लोगों के लिए सिर्फ वयान बाजी करता है कि संवेदल सीले लेकिन एक से बीस वर्सों तक में हम लोगों ने कई बार हर्ताल की अपनी मागे रखी लेकिन उनकी कैसी संवेदल सीलता है कि संवेदल सीलता क्या है कि खतम होने का नामी नहीं नहीं ले रही लगभग लगभग ठप हैं हमाना सुधाक अप्षाति वारी कि अमन की जो क्रांटी हुई थी 1857 की क्रांटी में सफलता तो नहीं हुए देश पहारे आजाते नहीं हुए क्योंकि वह बिगेशित अंदोलन हुआ था हमारी मागे पूरी हो अर्जार जुल्म की टकर में झाल